नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI CLASSES में। दोस्तों, हिंदी के इस ऑनलाइन कोर्स में हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं हिंदी साहित्य के प्रमुख लेखक और उनकी रचनाएं। तो इसी सीरीज़ में आज हम आपके लिए ला रखे हैं कुछ प्रमुख लेखक, rahul sankrityan जी हो गए, mannu bhandari जी और harishankar parsai जी। तो इनके बारे में हम यहाँ पे आज डिटेल्स चर्चा करेंगे, इनकी प्रमुख रचनाएं, इनके गद्य, इनके उपन्यास, कहानी संग्रह और इनको जो जो पुरस्कार से, जिन जिन पुरस्कारों से ये सम्मानित हो चुके हैं, क्योंकि पुरस्कार भी कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इनके बारे में जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट होगी वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, तो आज हिंदी साहित्य के प्रमुख लेखकों की रचनाओं में सबसे पहले शुरू करते हैं rahul sankrityan जी के बारे में। देखो, rahul sankrityan जी को महापंडित rahul sankrityan के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। महापंडित, महापंडित भी इनको कहा जाता है। और इनका एक मूल नाम है केदार। क्या इनका नाम? केदार पांडे। महापंडित और केदार पांडे, ठीक है। एक तो महापंडित आपको ध्यान रखना है, एक है इनका मूल नाम है केदार पंडित, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। इनका जन्म हुआ था 9 अप्रैल अठारह सौ तिरानवे को। कहाँ हुआ था? आजमगढ़, उत्तर प्रदेश। rahul sankrityan जी का यहाँ पे जन्म हुआ था और इनका निधन हुआ था 14 अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ को। अब देखो, इन्हों इनको ना पहले से ही एक तो यात्रा करने का काफ़ी शौक था, लिखने का काफ़ी शौक था। इन्होंने बचपन से ही लिखना आरंभ कर दिया था और अपनी यात्राएं इन्होंने अपने जीवन काल में बहुत सारी यात्राएं कर रखी हैं देश विदेशों की। तो जितने भी मतलब जहाँ जहाँ ये गए तो उन्होंने वहाँ का वृत्तांत अपनी अपनी क्या लिखावट में लिखा है, अपनी लेखन में लिखा है। तो बहुत सारे इनके यात्रा वृत्तांत भी इन्होंने लिखे हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये rahul sankrityan जी। अब देखो, rahul sankrityan जी का मूल नाम क्या है? केदार पांडे है। rahul sankrityan को महापंडित rahul sankrityan भी कहते हैं। rahul sankrityan ने अनेक देश विदेशों की यात्रा की है और इनकी अधिकतर रचनाएं इनकी यात्रा पर आधारित हैं। तो यहाँ पे मैंने लिख रखे हैं ताकि आपको नोट्स बनाने में आसानी हो सके। अब देखो, प्रमुख रचनाएं हैं जो इनकी, तो पहले इनकी कहानी संग्रह की बात कर लेते हैं। तो इनके प्रमुख कहानी संग्रह हैं सतमी के बच्चे, वोल्गा से गंगा, बहुरंगी मधुपुर, बहुरंगी मधुपुरी, कनेला की कथा। तो ये चार इनके प्रमुख कहानी संग्रह हैं rahul sankrityan जी के। जीवनी की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे जीवनी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है इनकी जो लिखी गई है। स्टालिन, कार्ल मार्क्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लेनिन, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। माओ त्से तुंग, माओ त्से तुंग इन, इनकी भी एक, इन पर भी इन्होंने एक जीवनी लिखी है। घुमक्कड़ स्वामी, घुमक्कड़ जयवर्धन, देखो घुमक्कड़ इनको भी कहा जाता है क्योंकि इन्होंने काफ़ी यात्राएं कर रखी है, इसलिए इनको घुमक्कड़ लेखक, घुमक्कड़ कवि के नाम से भी घुमक्कड़ इनको कहा जाता है बोले तो। तो घुमक्कड़ जयवर्धन, और सिंहल घुमक्कड़, ये भी इनका एक प्रमुख जीवनी लिखी है। सिंहल के वीर पुरुष वीर चंद्र सिंह गढ़वाली, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वीर चंद्र सिंह गढ़वाली की जीवनी पे भी इन्होंने लेख लिखा है, एक जीवनी लिखी है इन्होंने वीर चंद्र सिंह गढ़वाली जी के बारे में। महामानव बुद्ध और कप्तान लाल और सरदार पृथ्वी सिंह, तो ये इनकी प्रमुख जो रचनाएं हैं जीवनी पे आधारित इनकी ये प्रमुख रचनाएं हैं। और इनमें Karl Marx, Lenin, Mao Tse Tung, Veer Chandra Singh Garhwali, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको आप ज़रूर नोट करिएगा। वैसे सभी इंपॉर्टेंट है, अगर आप सब याद कर सकते हैं तो अति उत्तम होगा। देखो आपको रटना नहीं है, आपको दो तीन बार आपने पढ़ लिया, आपने दिमाग में बिठा दिया और फिर जैसे एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो उस हिसाब से आप कर सकते हैं। अगर आप ऐसे रटने में लग जाओगे तो याद भी नहीं होंगे आपको, आपसे इतने सारे, क्योंकि इतने सारे याद नहीं होते, समझने आपको। संस्मरण देखो इनके, देखो संस्मरण मैं आपको कई बार बता चुका हूँ कि क्या होता है। तो इनके जो प्रमुख संस्मरण है, बचपन की स्मृतियाँ, जो कुछ स्मृतियाँ होती है उनको लिखा जाता है, जो यादें होती हैं उनको लिखा जाता है, उनको कहा जाता है संस्मरण। असहयोग के मेरे साथी, ठीक है, असहयोग के मेरे साथी, ये भी इनका एक प्रमुख संस्मरण है। जिनका मैं कृतज्ञ, अतीत में वर्तमान और नए भारत के नए नेता, ये इनके प्रमुख संस्मरण है rahul sankrityan जी के। यात्रा वृत्तांत सबसे ज़्यादा इन्होंने लिखे यात्रा वृत्तांत, जैसे मैं आपको अभी ऊपर बता चुका हूँ कि इन्होंने कई देश और विदेशों की यात्राएं की है, तो इसलिए इन्होंने जहाँ भी ये गए वहाँ का यात्रा वृत्तांत उन्होंने लिखा है। तो कौन कौन से इनके प्रमुख यात्रा वृत्तांत हैं? मेरी लद्दाख यात्रा, लंका यात्रावृत्ति, मेरी यूरोप यात्रा, तिब्बत, जापान, ईरान, इन सब सभी जगह ही गए और यहाँ के इन्होंने यात्रा वृत्तांत लिखे हैं। तिब्बत में सवा वर्ष, किन्नर देश में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रूस में 25 मास, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और एशिया के दुर्गम खंड, ये इनके कुछ प्रमुख यात्रा वृत्तांत हैं rahul sankrityan जी के। उपन्यास की बात कर लेते हैं क्योंकि उपन्यास काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं और अधिकांशतः उपन्यास भी पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो जीने के लिए 22वीं सदी, ये भी एक उपन्यास है इनका। भागो नहीं दुनिया को बदलो, काफ़ी इंपॉर्टेंट उपन्यास है rahul sankrityan जी का। शैतान की आंखें, सिंह सेनापति, मधुर स्वप्न, जय योद्धेय और विस्मृत यात्री, ये rahul sankrityan जी के कुछ प्रमुख उपन्यास है जो आपको नोट करने हैं। अब देखो इन्होंने कुछ साहित्य के इतिहास के बारे में भी लिखा है। तो साहित्य इतिहास कौन है? हिंदी काव्यधारा का इतिहास लिखा है इन्होंने, और दक्षिणी हिंदी काव्यधारा, इसका भी इन्होंने, इसके बारे में भी इन्होंने लिखा है। तो ये प्रमुख दो इनके साहित्य यानी साहित्य के इतिहास के बारे में, तो साहित्य इतिहास है इनके ये दो प्रमुख। और कुछ अन्य महत्वपूर्ण रचनाएं कौन कौन सी इनकी? मध्य एशिया का इतिहास, दर्शन दिग्दर्शन और तुम्हारी छाया, ये इनके प्रमुख अन्य महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट इनमें क्या है? मध्य एशिया का इतिहास, क्योंकि मध्य एशिया का इतिहास रचना के लिए इनको उन्नीस सौ अट्ठावन में हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है rahul sankrityan जी को।
तो ये तो इनकी प्रमुख रचनाएं सभी मैंने आपको बता दी है। अब देखो पुरस्कार काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो पुरस्कारों के बारे में जान लेते हैं। तो उन्नीस सौ अट्ठावन में मध्य एशिया का इतिहास जब इन्होंने लिखा था तो इस रचना के लिए उनको हिंदी साहित्य अकादमी से अकादमी पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया था उन्नीस सौ अट्ठावन में। कब किया गया था सम्मानित? उन्नीस सौ अट्ठावन में। और किस रचना के लिए इनको सम्मानित किया गया था? एशिया का इतिहास नामक रचना, मध्य एशिया का इतिहास। तो ये रचना भी आपको नोट करनी है, सन भी आपको नोट करना है और पुरस्कार क्या मिला? हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार। उसके बाद उन्नीस सौ तिरसठ में इनको पद्म भूषण पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। तो rahul sankrityan जी को पद्म भूषण पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया? उन्नीस सौ तिरसठ को। अब देखो इनके नाम से सरकार ने एक पुरस्कार भी शुरू किया, महापंडित rahul sankrityan पुरस्कार, जो किस क्षेत्र में दिया जाता है? हिंदी साहित्य क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है, किसी यात्रा वृत्तांत के बारे में लिखने के लिए या हिंदी साहित्य में कुछ प्रमुख योगदान के लिए दिया जाता है rahul sankrityan पुरस्कार, जिसकी शुरुआत हुई थी 1993 में, उन्नीस सौ तिरानवे में। rahul sankrityan के शताब्दी जन्मदिवस, देखो इनका जन्म कब हुआ था मैं आपको ऊपर बता चुका हूँ, अट्ठारह सौ तिरानवे में। यहाँ पे देखिए अट्ठारह सौ तिरानवे में जन्म हुआ था, नौ अप्रैल अट्ठारह सौ तिरानवे में rahul sankrityan जी का। और इनके जो शताब्दी जन्म दिवस था यानी उन्नीस सौ तिरानवे में, तो इस प्रकार आपको सीधे प्लस सौ जोड़ देना उसमें, तो उन्नीस सौ तिरानवे में इनको इनके नाम से रा-, महापंडित rahul sankrityan पुरस्कार शुरू किया गया। तो उन्नीस सौ तिरानवे में rahul sankrityan के शताब्दी जन्मदिवस पर महापंडित rahul sankrityan पुरस्कार की शुरुआत की गई। और ये पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? केंद्रीय हिंदी संस्थान और मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा दिया जाता है। महापंडित rahul sankrityan पुरस्कार काफ़ी ये इंपॉर्टेंट है, जिसकी शुरुआत नाइनटीन नाइन्टी थ्री में हुई। और किस क्षेत्र में दिया जाता है? हिंदी साहित्य क्षेत्र में, या किसी कोई मतलब यात्रा वृत्तांत, क्योंकि ये घुमक्कड़ थे, इन्होंने कई यात्रा वृत्तांत लिखे हैं, तो इन्हीं के अनुसार अगर कोई यात्रा वृत्तांत और उसमें कोई विशेष योगदान देता है तो उसको दिया जाता है महापंडित rahul sankrityan पुरस्कार से सम्मानित। तो दोस्तों ये हो गया rahul sankrityan जी के बारे में पूरी डिटेल्स। आगे बढ़ते हैं, दूसरे जो प्रसिद्ध लेखक हैं, कहानीकार, उपन्यासकार हैं mannu bhandari जी। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है mannu bhandari जी। और इनका जन्म हुआ था तीन अप्रैल उन्नीस सौ इकतीस को। कहाँ हुआ था? भानुपुरा नगर, जो कि मध्य प्रदेश में आता है। अब इनके प्रमुख रचनाओं के बारे में बात करें तो ये एक उपन्यासकार और कहानीकारक हैं mannu bhandari जी, और इन्होंने बहुत सारे उपन्यास और कहानियाँ लिखी हैं। तो प्रमुख उपन्यास जो इनके सबसे प्रसिद्ध उपन्यास आपका बंटी सबसे प्रसिद्ध, और इसको इनका पहला उपन्यास भी माना जाता है mannu bhandari जी का। और जो ये आपका बंटी है, जो mannu bhandari जी का स्वरचित अपना पहला उपन्यास। अब मैं स्वरचित क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि वैसे इससे पहले एक और उपन्यास ये लिख चुकी थी, जिसका नाम क्या है यहाँ पे, एक इंच मुस्कान, लेकिन ये राजेश बाबू जी के सहयोग से लिखा गया है। इन दोनों ने आपस में सहयोग, मतलब राजेश बाबू और mannu bhandari के सहयोग में लिखा गया है एक इंच मुस्कान उपन्यास। लेकिन जो इन्होंने स्वयं लिखा है वो है आपका बंटी। तो इनका जो प्रथम उपन्यास कौन हुआ फिर? आपका बंटी, जो इन्होंने स्वयं लिखा है। और ये जो आपका बंटी है सबसे प्रसिद्ध हुआ था और इसमें विवाह विच्छेद की त्रासदी में घिस रहा एक बालक, एक बच्चा है जो कि विवाह विच्छेद की त्रासदी में घिस रहा है, उसके बारे में इन्होंने उपन्यास लिखा है। दूसरा जो उपन्यास है महाभोज, इसमें इन्होंने राजनीति में जो स्वार्थ होता है, कैसे राजनीति में स्वार्थ होता है, उसके बारे में विवेचना या उसमें दृष्टि डाल रखी है महाभोज नामक उपन्यास में mannu bhandari जी ने। और तीसरा जो है एक इंच मुस्कान, वैसे सबसे पहले यही लिखा गया था, लेकिन ये सहयोग के द्वारा लिखा गया है। राजेश बाबू ये भी एक प्रमुख साहित्यकार रह चुके हैं, प्रमुख लेखक और उपन्यासकार हैं। तो राजेश बाबू जी के सहयोग में इन्होंने एक इंच मुस्कान नामक उपन्यास की रचना की। और इस उपन्यास में यानी जो ये एक इंच मुस्कान है, इसमें पढ़े लिखे और आधुनिकता के जो लोग हैं उनकी दुख भरी प्रेम गाथा के बारे में बताया गया है एक इंच मुस्कान में। उसके बाद जो इनके प्रसिद्ध कहानी संग्रह हैं वो हैं तीन निगाहों की एक तस्वीर, मैं हार गई, यही सच है, एक प्लेट सैलाब, ये भी प्रसिद्ध इनकी एक कहानी है, रानी माँ का चबूतरा, गीत का चुम्बन, त्रिशंकु विदूषक, नायक खलनायक। तो ये इनके कुछ प्रसिद्ध कहानी संग्रह हैं जो कि काफ़ी प्रचलित हुए थे mannu bhandari जी के। आत्मकथा भी है इनकी एक, एक कहानी यह भी, ये इनकी एक आत्मकथा है। और यहाँ पे एक नाटक भी है इनका, बिना दीवारों के घर और रजनी दर्पण, ये इनके प्रसिद्ध नाटक हैं बिना दीवारों के घर और रजनी दर्पण। अब पुरस्कारों की बात कर लेते हैं तो इनको जो मिला था पुरस्कार 2008 में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इनको 2008 में व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया था एक कहानी यह भी के लिए, जो इनका आत्मकथा है, इनकी जो एक कहानी यह भी, इस आत्मकथा के लिए mannu bhandari जी को 2008 में व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया था। तो 2008 में सम्मानित किया गया इनको व्यास पुरस्कार से mannu bhandari जी को। तीसरे जो लेखक हैं वो है harishankar parsai. देखो जो ये harishankar parsai हैं ये एक प्रसिद्ध लेखक और क्या रह चुके हैं, व्यंग्यकार। ये एक प्रसिद्ध लेखक और व्यंग्यकार थे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको नोट करना है। और इन्होंने बहुत सारे व्यंग लिखे हैं, व्यंग इन्होंने कसे हैं, बहुत सारे, बहुत सारे इन्होंने व्यंग लिखे हैं। तो एक प्रसिद्ध लेखक और व्यंग्यकार हैं harishankar parsai, जिनका जन्म हुआ था 22 अगस्त 1924 को होशंगाबाद मध्य प्रदेश में, और निधन कब हुआ इनका 10 अगस्त 1995 को, यानी 1995 को।
अब इनके जो प्रमुख कहानी संग्रह हैं वो हैं जैसे उनके दिन फिरे, एक फरिश्ते की कथा, हंसते हैं रोते हैं और भोला राम का जीव। तो ये प्रमुख चार कहानी संग्रह हैं यहाँ पे हरिशंकर परसाई जी के। उपन्यासों की बात करें तो ज्वाला और जल, तट की खोज, रानी नागफनी की कहानी, तो ये इनके तीन प्रमुख उपन्यास हैं। स्मरण की बात करें तो तिरछी रेखाएं इनका एक प्रमुख स्मरण है। और निबंध क्या क्या है इनके? निठल्ले की डायरी, भूत के पांव, सदाचार की सदाचार का तावीज़, तब की बात और थी, बेईमानी की परत, पगडंडियों का जमाना, वैष्णव की फिसलन और विकलांग श्रद्धा का दौर। तो ये इनके प्रमुख निबंध हैं। विकलांग श्रद्धा का दौर हो गया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वैष्णव की फिसलन और निठल्ले की डायरी, ये सभी क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब इनकी जो कुछ अन्य प्रमुख रचनाएं हैं, प्रेमचंद के फटे जूते, ये नाइन्थ में है शायद, तो ये आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एन सी ई आर टी में दिया गया है ये सिलेबस में। तो प्रेमचंद के फटे जूते आपको जरूर नोट करना है। किसकी रचना है? प्रेमचंद के फटे जूते, हरिशंकर परसाई जी के। तुलसीदास चंदन घिसे, ये भी इनकी एक प्रसिद्ध रचना है, प्रसिद्ध प्रसिद्ध एक व्यंग है इनका। उसके बाद यहाँ पे आवारा भीड़ के खतरे और ठिठुरता हुआ गणतंत्र, तो ये भी इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं जो आपको नोट करनी है। पुरस्कार की बात कर लेते हैं तो इनकी जो विकलांग श्रद्धा नामक जो रचना है, ये मैंने आपको ऊपर बताई है, विकलांग श्रद्धा जो निबंध है इनका, विकलांग श्रद्धा का दौर, इस रचना के लिए इन्हें उन्नीस सौ बयासी में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है हरिशंकर परसाई जी को। तो ये भी साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित हो चुके हैं उन्नीस सौ बयासी में, किसके लिए? विकलांग श्रद्धा का दौर रचना के लिए। तो ये हो गया आज के जो टॉपिक थे। आज मैंने आपको हिंदी साहित्य के प्रमुख तीन लेखक और उनकी रचनाओं के बारे में बताया, rahul sankrityan जी हो गए, mannu bhandari और harishankar parsai जी के बारे में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक एग्जाम की दृष्टि से आपको सभी नोट करने हैं और अच्छे से आपको नोट्स बनाने हैं। और आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, कमेंट बॉक्स में अपने राय ज़रूर दें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।